Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नई वैकेंसी की अपडेट और ये वैकेंसी है उत्तर प्रदेश की सबऑर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन कमीशन, यानी जिसे हम आप यूपीएसएससी कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, पोस्ट का नाम है इसमें असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन यानी एबीटी। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस वीडियो में कैसे आपको इस फॉर्म को भरना है, क्या लास्ट डेट रहेगी, कितनी एप्लीकेशन फ़ीस है, सब कुछ पूरा डिटेल स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लाल वाले बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हम जब भी कोई नई अपडेट आपको लिए डालें तो आपके पास वो वीडियो सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले देख सकते हैं आप स्क्रीन पर मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखा है Uttar Pradesh subordinate service selection commission का assistant boring technician direct recruitment 2019 है। तो एडवर्टाइजमेंट नंबर आप देख सकते हैं zero six slash two thousand nineteen. तो चलिए इंपॉर्टेंट डेट से हम स्टार्ट करते हैं कि एप्लीकेशन स्टार्ट कब से हो रहा है। तो एप्लीकेशन देख सकते हैं आप 14 अगस्त 2019 से जो है एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है। जी हाँ, लास्ट डेट जो दिया गया है अप्लाई ऑनलाइन का वो है 4/9/2019, यानी 4 सितंबर तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। एग्जामिनेशन फ़ीस को भरने का डेट भी 4 सितंबर ही है। एडमिट कार्ड का अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया है और एग्जाम डेट का भी। अब बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। तो एप्लीकेशन फ़ीस देख लीजिए, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों के लिए वन एट्टी फाइव रुपीज़ और एससी एसटी और फिजिकल हैंडीकैप वालों के लिए 95 और ऑल कैटेगरी फीमेल, कोई भी फीमेल हो उनके लिए सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये मात्र जो है एप्लीकेशन फ़ीस है। अब बात करते हैं वैकेंसी डिटेल्स के बारे में। तो आप वैकेंसी डिटेल्स में देख सकते हैं आपके पास है 486 पोस्ट। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही सुफिशेंट पोस्ट है, 486 पोस्ट है टोटल। अब बात कर लेते हैं डिटेल में। तो पोस्ट नेम है आपका assistant boring technician ABT, total post है आपको पता है 486। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी के लिए। तो एलिजिबिलिटी देखिए, आपको 10वीं पास होना चाहिए, साथ में आपको आईटीआई सर्टिफिकेट इन मशीन मिस्त्री यानी मैकेनिस्ट या सेकंड फिटर या वायरमैन या टर्नर। जी हाँ, आप में से किसी भी एक ट्रेड में अगर आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट है तो आप इस फॉर्म को जल्द से जल्द भर दीजिए। बात करें एज की, तो एज में देख लीजिए मिनिमम जो एज दी गई है वो है 18 ईयर्स, मैक्सिमम है 40 years. Age relaxation as per rules आपको छूट दी जाएगी जैसे ही कैटेगरी में दी जाती है। एससी एसटी वालों को 5 साल, ओबीसी वालों को 3 साल, इस प्रकार जो भी रूल्स के हिसाब से छूट है वो आपको दी जाएगी। अब बात करते हैं कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल्स की। ओपन के लिए कितना है, एससी के लिए कितना है, जनरल के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो के अंदर। तो सहायक बोरिंग टेक्नीशियन की जो पोस्ट है उसका जो रेगुलर टाइप है और डायरेक्ट मोड, जनरल वालों के लिए 248 पोस्ट, एससी वालों के लिए 101 यानी 101, एसटी के लिए 8 पोस्ट, ओबीसी के लिए 129, इस प्रकार टोटल पोस्ट हो गई 486। तो दोस्तों आपके पास बहुत ही अच्छा चांस है 10वीं पास और आईटीआई वालों के लिए, क्योंकि जो है इस समय आईटीआई वालों के लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। उनको अगर यूपीएससी में जो है उत्तर प्रदेश के असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन का फॉर्म जो है आपको भरना है। तो आप इस फॉर्म को जल्द से जल्द भर दीजिए, क्योंकि लास्ट डेट तक का वेट करते समय जो है आखिरी समय पे वेबसाइट का जो सर्वर होता है बहुत डाउन हो जाता है, जिसकी वजह से आपका फॉर्म छूटने की संभावना रहती है। चलिए बात करते हैं कैसे अप्लाई करना है आपको इस फॉर्म के लिए। तो आपको क्या करना होगा, पहले तो इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे विजिट करना होगा। जी हाँ, जो है U P S S C dot G O V dot in. जी हाँ, ऑलरेडी आपको इस पर देखिए मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखा है, तो देख सकते हैं आप Uttar Pradesh subordinate service selection commission notification में डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के ये पोस्ट है। जर्नल में देख लीजिए सिलेक्शन टाइप, तो ये रहा एडवर्टाइजमेंट नंबर, ये रहा रजिस्ट्रेशन डेट, और आपको क्या करना होगा यहाँ से यूज़र इंस्ट्रक्शन देखिए आपको यहाँ पे ऑलरेडी यूज़र इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि आप यूज़र इंस्ट्रक्शन से पढ़कर कैसे कैसे फॉर्म को भरना है, स्टेप बाय स्टेप आप ऑलरेडी यहाँ से पढ़कर भी भर सकते हैं। और एडवर्टाइजमेंट देखने के लिए देखिए यहाँ पे दिया हुआ है वीव एडवर्टाइजमेंट, तो आपको वापस से जो है ऑफिशियली नोटिफिकेशन पे पूरा पढ़ना हो तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अब आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको अप्लाई करना है। देख लीजिए इसी के बाजू में जो है साइड में अप्लाई का जो बटन दिया हुआ है, आपको यहाँ पे बस अप्लाई करना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद देखिए आपके पास एक जो नया पेज है वो ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ओपन हो रहा है थोड़ा, देखिए अब आपके सामने जो है नया पेज ओपन हो चुका है, आप देख सकते हैं आपके सामने ही है। मैं एक बार आपको हाईलाइट कर देता हूँ। Assistant boring technician number of post देखने के लिए यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे है कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, तो आपको क्या करना है, बस ग्रीन वाले बटन पे प्रेस करना है। कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का जो है फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस प्रोविजनल अप्लाइड, या देखिए आपने क्या नोटिस दिया हुआ है, क्या आपने पूर्व में कभी भी उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ द्वारा आयोजित किसी पद हेतु ऑनलाइन पद्धति से आवेदन किया है, हाँ या नहीं। तो अगर आपने किया है तो आप यस कीजिए, अगर नहीं किया है तो नो कीजिए। उसके बाद जो है आपको प्रोसीड का जो है बटन दबाना होगा। तो चलिए नो करते हैं क्योंकि मोस्टली लोग नहीं अप्लाई किए रहते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है क्या क्या आपको लेकर फिलअप करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल है हाई स्कूल का अंक पत्र प्रमाण पत्र के अनुसार नाम तथा जन्मतिथि, यानी कि आपका हाई स्कूल का जो मार्कशीट है वो आपको अपने साइड में रखना है। इंटरमीडिएट शैक्षिक बोर्ड का नाम उत्तीर्ण करने का वर्ष, रोल नंबर, आप उसका भी जेरोक्स अपने साथ रख लीजिए, ट्वेल्थ का भी। अब बात करते हैं सेकंड के लिए, दसवीं और बारहवीं शैक्षिक बोर्ड का नाम पास करने का वर्ष, रोल नंबर, प्राप्त अंक कुल और ग्रेड समकक्ष प्रतिक्रिया सिस्टम के मामले में। तो ये भी आपको सब जो है दोनों का जेरोक्स अगर आप अपने साथ रखते हैं तो आपको आसानी होगी फॉर्म भरने में। तीसरी चीज़ है, अगर कास्ट से अप्लाई करते हैं तो आपको अनुसूचित जाति, जनजाति यानी पिछड़ा वर्ग, शारीरिक रूप से विकलांग, पूर्व सैनिक श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए आरक्षण जो भी सरकार के अनुसार दिया जाता है वो आपको मानदंडों का जो है मिलेगा। और साथ ही आपको उस फॉर्म को भी रखना है, उसमें आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका किस दिन से फॉर्म जो है कास्ट सर्टिफिकेट इशू हुआ है, ओबीसी वालों के लिए कब लास्ट डेट है, तो ये सब कुछ जो है आपको रखना होगा। उसके बाद ही आप इस फॉर्म को भरना स्टार्ट कीजिएगा ताकि आपको कोई इशू ना हो। आप देखिए डोमिसाइल के बारे में भी देखिए यहाँ पे दिया हुआ है domicile certificate number, date of issue and issuing authority. तो आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगेगा। उत्तर प्रदेश वालों के लिए तो बहुत ही अच्छी चांस है क्योंकि अदर स्टेट वाले इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि डोमिसाइल सर्टिफिकेट सिर्फ यूपी वालों का ही है यहाँ पे। तो आपको बहुत ही अच्छा चांस है दोस्तों, यूपी वाले जितने भी हैं उन सभी को इस फॉर्म को ज़रूर भरना चाहिए।
अब बात करते हैं एकदम लास्ट स्टेप पे, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है एक्सेप्ट the above declaration. तो ये सब पूरा डिटेल्स पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, इसको चेक बॉक्स में क्लिक करना होगा और उसके बाद जो है आपको बस यहाँ पे ग्रीन वाले बटन पे प्रेस करना होगा। तो दोस्तों अब देख सकते हैं आप, जब आप चेक बॉक्स क्लिक करने के बाद सबमिट करते हैं तो देखिए आपके सामने कुछ इस प्रकार का जो है खुल जाता है पेज। कैंडिडेट पर्सनल इन्फॉर्मेशन में यहाँ पे देख लीजिए कैंडिडेट नेम, फिर यहाँ पे आपको आपके फादर का नाम, फिर मदर नेम, फिर यहाँ पे देखिए पूछेगा आपसे कि आप यूपी के डोमिसाइल हैं या नहीं, तो आपको यहाँ पे यस और नो करना होगा। अगर आप नो करते हैं तो देखिए your category and domicile choice will not be changeable after deposit of fees. तो यहाँ पे आप फॉर्म को भर सकते हैं दोस्तों, डोमिसाइल अगर आप यूपी के नहीं हैं तो भी, लेकिन आपका जो है सर्टिफिकेट जो है कास्ट का वो वैलिड नहीं रहेगा। तो आप यहाँ पे एस करके भर सकते हैं इस फॉर्म को। तो देख लीजिए you are department of UP freedom fighter, देखिए और भी जो कैटेगरी हैं जिनमें छूट दी जा रही है उनके बारे में यहाँ पे सब पूछा जा रहा है। तो आपको ये सब भरने की कोई आवश्यकता नहीं है, बट अगर आप बिलोंग करते हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। Are you dependent on UP freedom fighter. अब आ जाते हैं नीचे, तो are you government ex government employee of Uttar Pradesh, यहाँ पे यस और no, home state, home district, select category यहाँ पे आपको लिखना होगा, अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखना होगा। देख लीजिए पहले डेट, फिर मंथ, फिर सेलेक्ट ईयर आपका वर्ष, फिर सेलेक्ट जेंडर, फिर are you married और नॉट, यहाँ पे यस नो करना का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर, फिर यहाँ पे आपका मेल आईडी। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पे आपको हाई स्कूल का जो है board, year of passing, roll number, grade system है तो ग्रेड सिस्टम, नहीं तो अगर आपका परसेंटेज वाला है तो आप परसेंटेज में क्लिक कर सकते हैं। फिर यहाँ candidate must pass high school examination board with the intermediate UP examination government of equivalent therefore. तो आप जो बोर्ड से पास हैं रिक्वायर्ड येस और नो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं, अगर उत्तर प्रदेश बोर्ड से पास हैं या नहीं। उसके बाद यहाँ पे आपका अगर नो है तो अपने बोर्ड का नाम लिखिए, अगर येस है तो कोई ज़रूरत नहीं होगी उसकी। फिर यहाँ पे भी देख लीजिए आपको अपने सर्टिफिकेट जो है टेक्निकल सेंटर का, इंडस्ट्रियल आईटीआई का, उसके बारे में फिलअप करना है इन्फॉर्मेशन। उसके बाद लास्ट में आप आपको यहाँ पे कैप्चा कोड है, उसके बाद आपको क्या करना है, बस सबमिट पे क्लिक करना है। तो दोस्तों इस प्रकार जो है आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। फॉर्म भर के नेक्स्ट स्टेप में आपको सिर्फ फोटो अपलोड करना रहेगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अभी भी कोई डाउट या कुछ क्वेरी है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जाके हमें कमेंट कीजिए, हम आपको वहाँ पे इसका आंसर दे देंगे। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ ही दोस्तों Smart News चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लेटेस्ट अपडेट के लिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।